नमस्कार आप देख रहे हैं पोलिस वाला वैब नियूस मैं हूँ आपके साथ हर्शिता मुश्रा आएप शुरुआत करते हैं कुछ खास खबरों से रास्तानी भोपाल के हनुमान गंज इलाके में चोरी की योजना बनाते हुए तीन आरुप्यों को पोलिस ने ग्रफतार किया है इन दौर में बस हाथसे में मरत बच्चों की आत्मा की श्रांती के लिए खाते गाम नगर में फाइटर मित्र मंडल एंजी एसपी और संस्था विनफ के बैनर दले केंडिल मार्ट निकाला गया इन दौर शहर की क्राइम ब्रांच टीम ने अवाय धक्यारों का निर्मान करूंकी तसकरी करने वाले एक गिरों का परदाफास किया है रास्तानी भुपाल के हनुमान गंज इलाके में चोरी की योजना बनाते हुए तीन आरुपियों को पुलिस ने ग्रफतार किया है पुलिस ने आरूपियों के कबजे से तेजधार हत्यार भी बरामत किये हैं वो पाल पुलिस ने बताया कि मंगलवार देर रात मुखबीर से सूचना मिली थी कि तीन आरूपियों को संजन अगर स्थित इरानी डेरा के पास से हिरासत में लिया गया है आरूपियों की पहचान दीपक कुश्वभा आबिद नसीम के रूप में हुई है पुलिस का कहना है कि पूष्टाच में आरूपियों द्वारा बताया गया कि वो इलाके में चोरी करने की योजना बना रहे थे आरोपियों के कबजे से दो तेज़दार छोरी बरामत की गई है आरोपियों के खिलाफ आईपीसी की धारा 401, 25 आम एक्स्ट के तहट मामला दर्ज किया गया है उसकी मानसिक दसा देखने से समझ में आ गही थी कि वो मानसिक रूप से सही नहीं है मेंटली रिटार्टेट टाइप का लग रहा था जिसको थाने में लेकर के खलीया पहुंचा गया और किसी प्रकार की कोई उसके द्वारा पॉलिस स्टाप के साथ कोई मारबीट की गड़ना नहीं ही वो वीडियो जो बाइरल हुए उसमें हाथ का एंगल या उसको गाड़ी में बिठाल रहे थे विठालने में थोड़ी कठना ही उसको बिठालने में थोड़ी कठना ही उसपन हुई और उसकी जो मानसी की स्थिती मनोदेशा को देखते हुए गरवालों के सुपर्त किया रिया तद समय कोई प्रिवेंटिव एक्शन नहीं किया इन दौर में बस हाथसे में मरत बच्चों की आत्मा की श्यांती के लिए खातेगाव नगर में फाइटर मित्रमंडल, NGSP और संस्था अभिनव के बैनर तले केंडल मार्च निकाला गया और श्रधांजली सभा रखी गई केंडल मार्च पुलिस्थाना परिसर से नगर की प्रमुक मार्गों से होते हुए पुन्रो पुलिस्थाना परिसर पहुचा जहां श्रधांजली सभा होई इस दोरान मंदी अध्यक्ष दिनेश यादव, फाइटर मित्रमंडल रवी यादव, अनिल यादव, संस्था भिनव से विजय माधव यादव, राम सिंग यादव और स्कूल संचालकों की ओर से संतोष सरमाश सहित अनेक विध्यार्ती और खिलारी भी केंडल मार्च में स दू मिनिट का मौन रहकर श्रद्धांजली अर्पित की श्रद्धांचली सभा को संबोधित करते हुए मंडी अध्यक्ष दिनेश यादव ने कहा कि इंदोर में हुई सड़क दुरगटना एक रिदय विधारक घटना है, मन अत्यधिक पीड़ा से भरा है, इश्वर से मास उन बच्चों की आत्मा को अपने चरणों में स्थान देनी की प्रात्ना करता हूँ, और परिवार को इस रिदय विधारक घटना में संबल प्रदान करने की प्रात्ना इश्वर से कर रहा हूँ इस रिद्धिक प्रात्राओं के देश इस पस्किती में इंडोर में जो दुखत गटना गटी थी, उन बच्चों के साथ उसको लेकर सनज दें, नगर की जो प्रामुजन है, संगधन है, उनके द्वारा इंडल माच निकाल कर दें, शद्धा सुमन अज़िगी गई इलाबाद में तीर्तों के राजा प्रयाग संगम के किनारे लगने वाले माग मेले में, रात के समय अलिडी और रंगीन लाइटों से एक अलग ही शहर बसा होने के अनुभूती होती है, तंबूओं के बीच से निकलती रोशनी में पूरी गंगा यमुना का जल रोशनी में टिम्टिमाता रहता है, इस द्रश को देखने के लिए शास्त्री पुल पर लोगों की भीड़ जोटी रहती है, शास्त्री पुल से लोग नीचे का नजारा देखते हुए बेहद खुश और गर्व का अनुभव करते हैं इंदोर शहर की क्राइम ब्रांच टीम ने अवैध हत्यारों का निर्मान कर उनकी तसकरी करने वाले एक गिरो का परदाफाश किया है पुलिस ने गिरो के 8 आरुपियों को पकड़ने में सफलता हासिल की है, आरुपियों के कबजे से 12 अवैध हत्यार और 6 जिंदा कार्तूस बरामत किये गए है पुलिस की आरुपियों से पूशताज जारी है, इंदोर क्राइम ब्रांच एसपी अमरेंदर सिंग ने बताया कि पकड़ाये गए अवैध हत्यार, तसकरों की पैचान मेहर सिंग, मनीश सिंग चोहान, अनिल बौरासी, सोनू उर्फ सूरज, लेखराज यादव, सौरप कटियार और शुभम सिंग पवार के रूप में हुई है, एसपी सिंग का कहना है कि आरुपियों से की गई सक्त पूशताज में पता चुला है कि आरुपी मेहर सिंग बीते कई सालों से अवैध हत्यारों को बनाने का काम कर रहा है, आरुपी सस्ते दामों में कच्च पुरानी रंजश के चलते गोली मारी है, दिन दहाडे हुए इस घटना क्रम से पूरे शेतर में दहशत का माहोल है, बता जा रहा है कि प्रदीब भाजपा के मंदल का कारे करता है और सुभे अधार ताल स्थित अपनी दुकान जा रहा था, तभी अचानक दो लोगों ने म दर्ज कर कुछ अग्यातम हमलावारों की तलाश शुरू करती है, देश में किन्नरों का काम शुब मौकों पर लोगों के घरों पर जाकर बधाई देने या ट्रेनों बसों दुकानों में लोगों से पैसे मांग कर गुजारा करने तक ही माना जाता है, लेकिन नवी कैफे में फिलाल 6 किनरों को नौकरी दी गई है, इस कैफे में किनर ही कस्टमर्स को खाना परोस्ते हैं, किचन समालने की जिम्मदारी भी इन पर है, इस कैफे में कुल 20 इंप्लॉई है, ये कैफे नवी मुंबई के वाशी में स्तित सेक्टर 19D में है, इलावान में श्री न मारेकरम के बारे में जानकारी देते हुए स्वामी नर्सिंग दास जी महराज ने बताया कि प्रयाग में ये महायग्य अपने आप में अनूठा होगा. प्रदेश तरकार सरकारी अस्पतालों में गरीबों को अच्छी चेकितसा सुविता देने के प्रयास कर रही है, लेकिन नीमत जिला अस्पताल के आलम ये है, कि जिला अस्पताल में डिलिवरी के लिए नीमच घंटा घर के पास रहवासी महिला इमरान भी अपने पती मोह शाकर के साथ 6 गंटे तक इधर उधर भटकती नहीं, लेकिन महिला को जिला स्पताल में डिलिवरी के लिए भरती नहीं किया गया जब महिला दर्द से तलपती हुई जिला स्पताल संगर्श समीती के साथ अपनी फर्याद लेकर जिला कलेक्टर कारले पहुंची तो कलेक्टर के निर्देश पर स्टैनो वलदेव शर्मा और अपर कलेक्टर विने कुमार वाहन में महिला को बिठा कर जिलास्पताल पहुँचे और महिला को डिलिवरी के लिए अस्पताल में भर्ती किया गया महिला के पती का अरोप है कि जिला अस्पताल में उपचार के लिए आने के बाद ड्यूटी डॉक्टर नमिता उज्छा ने महिला को तीसरे ओपरेशन के लिए प्राइवेट क्लीनिक में जाने की बात कही और अस्पताल में उपचार से मना किया गया इधर अपर कलेक्टर विने कुमार धोका कहते हैं कि संसाधनों की कमी के कारण थोड़ी जिला अस्पताल में समस्याएं आ रही हैं लेकिन जल्द से जल्द ही समाधान होगा महिला की शिकायत पर तुरंत जिला अस्पताल में बात कर भरती करवाया गया है जल्द ही शिकायत प इसमेदानी है यहां किस तरह का बरताव किया गया अप लोगों के साथ में वह नर्सों ने और इना और यहां पर चुपाम करती है उन्हों ने अश्पित पर तमीजी सफात करी और जो आय थे हमारे साथ उन्हें से भी तो आपको उपरेशन के लिए क्या वो लगया है यहां से कि यहां प्रावेट में जाओ यहां पर नहीं होगा कौन सी दोक्टर थी यहां पर नमीता ओचाथ ठीए आपका नाम बता देती है इम्रान देखिए अभी जब मेडिया की जिए हम आदे से पौन गंडे वेट करते रहें कोई भी मेला डोक्टर नियों नर्सों का के ला है कि हम घर से मेडम को बुलाते ही इसा क्यों अब अभी इसके समद में जो हस्पिटल की उजस्था है उनको सुलिशित करने के लिए एक जो जोइन कलिक् अभी जो महिला सब्सक्राइब दद बटक रहती है कि इसका उप्चार होगा जिलास के तानुआ अभी मेरी जो बात हुई है जैसा मैंने बताया कि सेवेचों के यह कहना है कि अभी सेजेडियन के लिए स्थेती मतलब टाइम अनुकुल नहीं है यानने अनुकुल सा आचे ह कि अभी वो ड्यू नहीं हुई है लेकिन भी मैंने सेवेचों सबसे जो मेरी बात हुई है उसके अनुसार उसका पूरा प्रेक्शन करके और उसको प्रापर गाइडेंस जो है वो मिल जाएगा जो भी अगर ऐसा कुछ भी पाहे जाएगा तो निश्य दूप से क्लिक सब को पूर्व जिलाचिकिसल संगर समीति के सदस्य मनीश जी गोयल के पास फोन आया उनके परिचित थे जिनका डिलेवरी का मामला था महिला को एड्मिट कर लिया गया था पर जब ऑपरेशन की बारी आई तो डॉक्टर नम्मिता हो जाने हमेशा की तरह इस बार भी उनकी डिल जी भरा रहा इसमें डॉक्टर नमीता हो जाका ये कहना है कि यहां पर हमारे पास परियाप जोए वस्तानी एक तरफ हमारे यहां के जनप्रतिनी दी विधायक बड़ी-बड़ी बाते कर रहे हैं कि ट्रामा सेंटर शुरू कर रहे हैं जब आप ऑपरेशन जैसी सुईदा म कि यहां कुछ नहीं कि पाए कलेक्टर माहते संपर करने के प्रहस किया शैदो टीयल मीटिंग में वियसते हैं इस कारण से इस मामेले में चर्चा नहीं हुए विए यह मैं यहां था, दस सारह दस वजे गरीब, और उन्हें मेरम ने मेरम नौत उन्हें को भाट इसे मिरे बच्चे हैं और इस अफ आप इसन मेरे को करा ना था, तो इत्ते मैं नर से बोल गई, और ला हिहां बत्त मीजी से मतलब बात चित करने लग गई, आने सनद बोलन उजयन जिले के घोसला रागवी पुलिस ने अवैद रेत परिवाहन के मामले में तीन डंपर जब्त किये हैं डंपर बिना रॉयल्टी के मिले हैं रागवी थाना शेत्र के टी आई दिनेश भोजक और पूरी टीम ने डंपरों को जब तकर प्रकरन दर्जगर रागवी थाने में खड़े कर दिये हैं आगरिम कारवाही पुलिस द्वारा की जा रही है और फिलाल खबरों में इतना ही मुझे दीचे इजाज़त नमस्कार